Hello everyone, welcome to the Wealth Miners. आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि Nifty Consumption इंडेक्स में कौन-कौन से स्टॉक्स आते हैं, साथ ही साथ आप किस तरह से इस इंडेक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि आखिर Nifty Consumption इंडेक्स है होता क्या है। दोस्तों, Nifty Consumption के इंडेक्स में ऐसी कंपनीज आती है जिनके प्रोडक्ट्स हम इंडिया में सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, या दूसरे शब्दों में हम ये बोल सकते हैं कि लोकली हम जो सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट अपने डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, ये सब प्रोडक्ट आते हैं Nifty Consumption के इंडेक्स में। तो अब इन तो अब तो अब इस इंडेक्स में कौन-कौन से सेक्टर से कंपनीज आती है मैं आपको ये थोड़ा बता देता हूँ। इसमें हेल्थ केयर से भी कंपनी आ सकती है, ऑटो से भी आ सकती है, टेलीकम्युनिकेशन से, फार्मास्यूटिकल से, होटल से, मीडिया से और एंटरटेनमेंट से। मतलब ये हो गया जो इंडियंस अपने डेली लाइफ में सबसे ज़्यादा चीज़ कंज्यूम करते हैं वो वो पार्ट है Nifty Consumption का। तो इसमें टोटल थर्टी कंपनीज हो सकती है, इनके नाम मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं ये जो कंपनीज है जो कि Nifty Consumption का पार्ट है, तो ये कंपनी कौन-कौन से सेक्टर से आती है और उस सेक्टर से कितनी कंपनीज आती है। तो ऑटोमोबाइल से चार कंपनी आती है, कंज्यूमर ड्यूरेबल से नौ, एफएमसीजी से दस, हेल्थ केयर से एक, मीडिया से एक, इसके अलावा पावर से दो, रियलिटी से एक, टेलीकम्युनिकेशन से एक और टेक्सटाइल से एक। चलिए हम यहाँ पे सेक्टर वाइज डिवाइड करके हम देख लेते हैं कौन कौन सी कंपनीज है जो कि Nifty Consumption का पार्ट है। तो सबसे पहले ऑटोमोबाइल से चार कंपनी आती है, वो है Eicher motor, Hero MotoCorp, Mahindra and Mahindra और मारुति सुजुकी। इसके बाद आता है कंज्यूमर ड्यूरेबल जिससे कि नौ कंपनी आती है, इसमें है Asian Paint, Crompton Electronics, Havells India, Titan company और वोल्टास। इसके अलावा चार और स्टॉक्स है जो कि कंज्यूमर ड्यूरेबल से आते हैं, वह एवेन्यू सुपरमार्ट मतलब कि D Mart, Info Edge, Jubilant Foodwork और ट्रेंट। जो सेक्टर है जिससे कि Nifty Consumption में स्टॉक्स आते हैं वो एफएमसीजी, इसे टोटल टेन स्टॉक्स आते हैं। Britannia Industries, Colgate, Dabur India, Godrej Consumer, Hindustan Unilever, इसके अलावा ITC, Marico, Nestle India, Tata Consumer, United Spirit. अगला जो सब सेक्टर है वो है पावर, इससे आते हैं अडानी ट्रांसमिशन और टाटा पावर। इनके अलावा पांच सेक्टर और हैं जिनसे एक एक कंपनी आती है। तो हेल्थ केयर से आता है अपोलो हॉस्पिटल, एंटरटेनमेंट से आता है जी एंटरटेनमेंट, रियलिटी सेक्टर से आता है डीएलएफ, टेलीकम्युनिकेशन से आता है भारती एयरटेल और टेक्सटाइल से आता है पेज इंडस्ट्रीज। तो ये थे थर्टी स्टॉक्स जो कि Nifty Consumption के इंडेक्स का पार्ट थे। तो अब हम ये देख लेते हैं इन थर्टी स्टॉक्स में टॉप टेन स्टॉक्स क्या हैं और उनके वेटेज कितने हैं Nifty Consumption के इंडेक्स में। तो सबसे ज़्यादा वेटेज जिस कंपनी का है Nifty Consumption के इंडेक्स में वो है भारती एयरटेल, फिर आता है आईटीसी, फिर है हिंदुस्तान यूनिलीवर, एशियन पेंट और महिंद्रा एंड महिंद्रा। आप यहाँ पे परसेंटेजेस देख सकते हैं। अगली जो पांच कंपनी है Maruti Suzuki, Titan company, Adani Transmission, Nestle India और एवेन्यू सुपरमार्ट। तो यहाँ तक हमने Nifty Consumption में स्टॉक्स के नाम देख लिया और टॉप टेन कंपनी कौन सी है ये भी देख लिया। तो अब हम ये देख लेते हैं कि जो इंडेक्स है Nifty Consumption का, इसने ओवर the year किस प्रकार के रिटर्न दिए हैं। तो एक साल में ग्यारह परसेंट का रिटर्न दिया है, तीन साल में फिफ्टी फोर परसेंट, पाँच साल में सिक्सटी एट परसेंट और दस साल में टू सेवेंटी टू परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर आपको इस प्रकार के रिटर्न पाने हैं या फिर आपको Nifty Consumption के इंडेक्स में इन्वेस्ट करना है तो आप किस तरह से इन्वेस्ट कर सकते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ।
तो टोटल चार ETF हैं जो कि Nifty Consumption के इंडेक्स में इन्वेस्ट करते हैं। उनके नाम मैं आपको बता देता हूं, साथ ही साथ आप स्क्रीन में भी देख सकते हैं। पहला है निप्पॉन, फिर है एसबीआई, फिर है एक्सेस, फिर है आईसीआईसी। ये सब जो ETF है वो क्या करते हैं, Nifty Consumption के इंडेक्स में इन्वेस्ट करते हैं। और आपको भी अगर इन्वेस्ट करना है Nifty Consumption के इंडेक्स में, तो आप इनके थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको किसी और इंडेक्स में कौन-कौन से स्टॉक्स है ये जानना है या किसी और इंडेक्स के बारे में एनालिसिस देखना है, उसके चार्ट के बारे में जानना है, तो आपको वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां जाके Nifty 50, Nifty 100, Nifty 200, Nifty 500, Nifty bank, IT, auto, metal सारे इंडेक्स के स्टॉक लिस्ट देख सकते हैं और उनके बारे में एक छोटा सा ओवरव्यू देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much for watching this video.